कि आपको क्या लगता है कि कौन यहां पर बेहतर कर सकता है बाहर से देखके कोई इनसान को तो पहचानता नहीं ना कि इसका mentality कैसा है किसा feelings कैसा है तो इसाइन मैसीन तो मेरा पास नहीं है अगर इसाइन होता तो सब का भील में जग के देखता है आपको एक को तो वोट देना ह नहीं नहीं देखिए नमस्कार तो आपके साथ मैं हूँ काविंद्र चौहार और आज जैसे की पस्चम मंगाल में तीसरे चरड की वोटिंग हो रही है ऐसे मैं आपको बता दे कि यहाँ पर इससे पहले कल जेपी नडडा पास में आये थे उन्होंने रैली को संबोधित किया और उन्हें एक रोड शो किया इससे पहले भी यहाँ पर ममता बनर जी जो मुख्यमंत्री है पस्चम मंगाल की बो भी आई और लोगों से वोटों को लेकर अपील की आपको पीछे बता दे कि आज इस तरीके से वोटिंग है उसके पुखता इंतिजाम जो सुरक्षात के द कि यहाँ जैसे कि आज वोटिंग हो रही है अभी तक यहाँ पर कोई ऐसी घटना नहीं हुई है बरुविपूर इलाका है यह पीछे दक्षे 24 परगना पड़ता है कोलकाता के समीप का इलाका है यहाँ पर एक और मेरे साथ मौजूद है यहाँ पर आ गए इंडियन आर्मी कि जो टी-शर्ट है वो पहने हुए इंसे बात करते हैं यह बताईएगा आप यहाँ क्या करते हैं मैं तो शादू सुनना सी मेरा पीदाजी मिलेटरी में था अच्छा यह बताईएगा यहाँ पर आपको पता है कि चुनाओ चल रहे हैं तो सत्ता में या तो परिवर्तन होगा या सत्ता वही काबिज रहेगी जो पहले से आप किसको चाहते हैं कि वो सत्ता में देखिए मैं एक बात बताता हूँ अच्छा यह बिल्कुल खुल के न्यूट्रली हां जिसामी ब्यवियकरन तो क्या काब गिमिए फ्यू मेंनम ओमन हुआर प्योरा शेप्लेस तो यह पूरा देश और दुनिया को को गोल्ड को गोल्डेन बन सकता है जो सिन परसंट प्योरा शेप्लेस है सिन परसंट अनेस् अनेस्ट बनेगा गोल्डेन ना देश बनेगा ना दूणिया बनेगा अच्छा यह बताइए यहां के परिपिक्ष्त से बताईए यहां पर आपको क्या लगता है कि पस्चेम मंगाल के लिए कौन सही भाजपा यह तोट्रूमोल कोई बता तो देखिए अगर ऐसा विचार करूँ जो सेंपस्टन राइट मनें ऑनेस्ट मैन है उसको भूट दूस्ट कहां कहां है जो उसको छूता हो करीब उसके वह करीब देखिए मेरा पास तो ऐसा ही मैसिन नहीं है किसका दिल में क्या है वह तो मानुस्तों मैं पड़ी दिल्लोमेटिक बात कर रहे हैं मैं यह पूछ रहा हूं कि आपको क्या लगता है कि कौन यहां पर बहुतर कर सकता है बाहर से देखिए कोई इंसान को तो पैचनता नहीं ना किसका मेंटलीटी कैसा है किसा फिलिंस कैसा है दो इसाई मैसिन तो मेरा पास नहीं है अगर ने जाएए खर दो अगर फिल्ड मेंट मुझ को देखना पड़े आप इस फिल्डेंट यह थीर सट्वास थैसलों यह थैसलों यह थे किसी को बत्सकर मैंट ंए यह थो पूछ रहाएं यहैं अधिक़्े नगा कि ए पुछ रहा हूँ कि यह यह थो उल्ली को है तो फाइदा होगा आम पब्लिक कितर है मैं एक बाता तो खुब अच्छा बात बाता बाता ना चाहता हूँ जिस लोग खुलके बोलते नहीं आप खुलके बोल रहे हैं मुझे बड़ी खुशी हो रही है इस इस देश को बाचने के लिए सबको एक होना पड़ेगा ठीक है जब इस देश का हर इंसान जो माजबका हो जो जैसा पार्सनल है ठीक है लेकिन इस देश का बाचने के लिए सबको एक होना पड़ेगा बीजेपी कैसी लगती आप इंसान है ना सबको एक होना पड़ेगा और एक तक तक ताकत है ना उसको अच्छा कम में लागाना पड़ है यह TMC है एक उंगली पकड़ी जए रहा है मैंने क्या कहा जो बहतर जीरे से उंगली पकड़ लिए बीजेपी टीमसी पाटी में अच्छा लोग है बुरा लोग है मैं अच्छा लोग को कोई एक तो होगी ना जो आपको लगे कि यहां आनी चाहिए बहतर है अभी कोई नही मुझे लग रहा है कि आप भी दूड़ा सा अच्छा इंसान को मैं सप्ट करता हूं जो बुरा काम करता है और जो पाठी में है उसको मोधी जी कैसे लगते हैं आपको देखिए एक बात है कि यह मोधी का दिल में क्या है मेरा मालूम नहीं है लेकिन उसको बात अच्छा लोगों भीड में जो चीज आती है वो कही ना कहीं एक आवाज को दबा देती है लेकिन एक आवाज ऐसी होती है जो बहुत सारी अंकही बाते भी कह जाती है तो ऐसे ही मेरे साथ जो भी मौझूद थे जो टी-शर्ट पहले हुथ है आर्मी की उन्होंने दभी कुछली आव कही ना कही लोग उनकी तरफ जुकाओ रख सकते हैं। लेकिन अगर TMC ये यकीन दिलाने में कामयाब हो जाती है कि नहीं, वो दुबारा से रिपीट होने वाले हैं। तो ऐसे में कही ना कही जो परिवर्तन है, वो कही ना कही दिशा भटक सकता है। तो ऐसे में यहाँ पर सबसे बड़ा खेल सिर्फ narrative का है, narrative का खेल यहाँ पर बाकी रह गया है, फिलाल यह अच्छी बात है, कि जिस तरीके की हिंसा हम लोगों ने 2018 के 25 चुनाओं में देखी थी, वैसी हिंसा देखने को नहीं मिली, और इस समय चुनाओं जो है वो ठीक ठाक गुजर रहा है, तीन फेस की जो वोटिंग हो चुकी है, और ऐसे में छोटी मोटी घटनाओं को अगर दरकिनार कर दें, तो कोई बड़ी घटना देखने को नहीं मिली है, और चुनाओं ठीक डंग से अपनी और बढ़ता जा रहा है, और चुनाओं की पूरी coverage देखने के आप News World India के साथ बने रहिएगा, और देखते रहिएगा News World India, लेकिन उससे पहले जाते जाते आपको एक तस्वीरे दिखा देता हूँ कि BSF का जो हवाईजाज है, वो अब यहां से ओड़ रहा है, और जाते जाते आप इस हवाईजाज को ओड़ते हुए देखिए, तब त